नमस्कार, आज लेके आई हूँ मैं फादर्स डे के लिए स्पेशल healthy वाला केक जो कि sugar free होगा और बहुत ही अच्छा बनेगा। तो इसके लिए हम यूज़ करेंगे Dates का। तो सबसे पहले Dates के बीज निकाल लेंगे हम इसको। यहाँ एक बोल भर के मैंने Dates लिया है और इसका बीज निकाल के इसकी सफाई कर लेंगे और हम इसमें डालेंगे एक गिलास दूध, भर के एक गिलास दूध डालेंगे और थोड़ी देर के लिए इसको हम भिगो के रखेंगे ताकि ये थोड़ा सॉफ्ट हो जाए। जब तक ये सॉफ्ट हो रहा है तब तक यहाँ पे मैंने लिया है एक Cup Ragi का आटा, one fourth spoon baking soda, one fourth spoon baking powder और आधा कप Oats. यहाँ पे डेट सॉफ्ट हो गए हैं तो इसको हम पीस लेंगे ब्लेंडर में डाल के। अच्छा सा क्रीमी सा टेक्सचर हो जाएगा इसका। तो बस अब हमने जो मिक्सचर तैयार किया था उसमें इसको ऐड करेंगे और एक अच्छा सा मिक्स हमें देना है। आ, थोड़ा सा हम इसमें डालेंगे two tablespoon olive oil, क्योंकि हम बना रहे हैं एक बड़ा ही अच्छा सा healthy वाला केक, अपने healthy डैड के लिए healthy cake बना रहे हैं ना, तो इसका ध्यान रखना है हमें। अब इसी ब्लेंडर में हम तीन चम्मच dahi डालेंगे और इसका भी ब्लेंड कर लेंगे। इसको भी एक अच्छी सी लस्सी, मीठी सी लस्सी जैसा तैयार हो जाएगा ये। इसको भी इसमें हम डाल देंगे तो अच्छा सा स्पॉन्जी केक हमारा बनेगा। तो बस वापस से एक अच्छा मिक्स देना है हमें इसे। जैसे ये मिक्स हो जाए इसको हम एक केक टिन में डाल देंगे। केक टिन को तैयार करने के लिए आपको सबसे पहले उसमें ऑयलिंग कर लेनी है और थोड़ा सा रागी का आटा डाल के चारों तरफ अच्छे से स्प्रेड कर लेना है इस तरीके से। ये देखिए मैंने केक टिन तैयार कर ली है। अब इस पूरे बैटर को हम इसमें डाल देंगे। रागी, Oats और इसमें जितनी चीज़ें हमने डाली है सब बहुत ही अच्छी healthy वाली हैं। आजकल जितने भी फादर्स हैं सभी healthy चीज़ें ही पसंद करते हैं, healthy और कॉस्ट इफेक्टिव। जी हाँ, जो थोड़ा सा मनी सेव करें चीज़ें, पापा लोगों को वो चीज़ें बड़ी पसंद आती हैं, तो ये बहुत ही पसंद आएगा उनको। तो अब इस केक को डाल दें अवन में और 35 मिनट के लिए बेक करना है 180 degree Celsius पे। जी हाँ, ये देखिए बढ़िया सा केक बेक होके तैयार है। अब इसे कूल डाउन होने दें, अच्छे से आधा घंटा बाहर छोड़ दें। उसके बाद इसे डीमोल्ड करें और अच्छे से कूल हो जाए फिर इसे आप कट करिएगा अपने पापा के साथ। ये वाला केक आपके पापा को बहुत ही पसंद आने वाला है। सुपर healthy और डिलीशियस केक है, गिल्ट फ्री केक है। तो इसको आराम से आप इजीली बना भी सकते हैं और बहुत ही कम समय में बनके ये तैयार हो जाता है। तो रेसिपी अगर ट्राई करिएगा तो ज़रूर बताइएगा ये कैसा बना है। बहुत ही इजी आसान रेसिपी है, तो बिल्कुल भी आलस मत करिएगा। चलिए फिर मिलती हूँ।